इस दिवाली घर पर ही बनाएँगे मार्केट जैसी Balushahi, जिसे आप मक्खन बड़े या बादुशाह के नाम से भी जानते हैं। तो ये देखिए, ऊपर से कितनी खस्ता बनी है और अंदर से कितनी रस भरी है। Balushahi खाने में मज़ा तभी आता है जब ये ऊपर से खस्ता और अंदर से जूसी होती है और इसे बनाने में ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती। आज हम सिर्फ तीन सामग्री से इसे घर पर बनाएँगे। इस वीडियो में मैं आपके साथ सभी टिप्स और ट्रिक्स शेयर करूँगी, जिससे पहली बार में ही आपकी Balushahi बिल्कुल मार्केट जैसी खस्ता और रस भरी बनेगी। इसलिए आप इस वीडियो को बिना स्किप करे पूरा देखिए। तो चलिए शुरू करते हैं। Balushahi बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बर्तन ले लेंगे, जिसमें हम Balushahi का आटा लगाएँगे। आटा लगाने के लिए मैंने यहाँ एक cup मैदा लिया है, जिसे मैंने पहले छान कर रख लिया था। आप इस स्टेप को स्किप ना करें, मैदे को छान कर ही लें। अब इसमें घी डालेंगे। घी को मैंने थोड़ा सा मेल्ट कर लिया है। यहाँ पर मैं एक cup मैदे के लिए पाँच बड़े चम्मच घी डाल रही हूँ। आप Balushahi को घी में फ्राई कर सकते हैं, तेल में भी फ्राई कर सकते हैं, लेकिन जब आप इसका आटा लगा रहे हैं तब आप घी का ही यूज़ करें। घी डालने से Balushahi बहुत ही खस्ता बनेगी। इसके बाद इसमें दो बड़े चम्मच दही डाल देंगे। इसी के साथ इसमें दो पिंच baking soda और दो पिंच baking powder डाल देंगे। दोनों को ही मैंने बराबर मात्रा में लिया है। लास्ट में इसमें एक चुटकी नमक डाल देंगे, इससे इसका स्वाद और अच्छा आएगा। अब इसे हल्के हाथों से मिक्स करेंगे, ठीक ऐसे ही। तो ये देखिए अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर इसे इकट्ठा कर लेंगे। जी हाँ, इसे गूंथना नहीं है, इसे बस इकट्ठा करके जोड़ना है। ऐसा करने से Balushahi में बहुत सारी परतें आएगी। तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा पानी और ले रही हूँ और इसे इकट्ठा कर लेंगे। तो ये अच्छे से इकट्ठा हो चुका है और मैंने इसे अच्छे से जोड़ लिया है। इसे मैंने सॉफ्ट ही रखा है। अब इसे गीले कपड़े से ढककर 20 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम चाशनी बना लेंगे। चाशनी बनाने के लिए कढ़ाई में एक cup चीनी डालेंगे, फिर इसमें ½ cup पानी डाल देंगे और इसी के साथ मैं इसमें आधा छोटा चम्मच इलायची पाउडर डाल दूँगी, जिससे चाशनी में बहुत अच्छी खुशबू आएगी। अब इसे मीडियम फ्लेम पर चीनी घुलने तक पकाएँगे। यहाँ पर आपको एक बात का जरूर ध्यान रखना है, Balushahi की चाशनी ना ज़्यादा गाढ़ी होनी चाहिए और ना ही ज़्यादा पतली होनी चाहिए। अगर आपकी चाशनी ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी तो वो Balushahi के अंदर तक नहीं जाएगी, बस ऊपर ऊपर चिपक जाएगी। और अगर आपकी चाशनी पतली हुई तो Balushahi क्रंची नहीं रहेगी, सॉफ्ट हो जाएगी। तो यहाँ पर चीनी अच्छे से घुल चुकी है। गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम पर इसे 8 मिनट तक घड़ी देखकर पकाएँगे। इस तरीके से आप चाशनी बनाएँगे तो आपकी चाशनी परफेक्ट बनेगी। मैं थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल दूँगी, इससे बहुत अच्छा कलर आएगा। आप चाहें तो केसर डाल सकते हैं या फिर बिना कलर और केसर डाले भी इसे बना सकते हैं।
आठ मिनट बाद चाशनी बनकर तैयार है। गैस ऑफ करके इसे साइड में रख देंगे और यहाँ पर मैं Balushahi को तलने के लिए तेल गरम करूँगी। जब तक तेल गरम हो रहा है हम Balushahi बना लेंगे। तो ये देखिए 20 मिनट बाद मैदे में बहुत सारी परतें दिख रही है। इसी वजह से मैंने इसे गूथा नहीं था, बस इसे इकट्ठा करके जोड़ा था। अब इसे एक बार अच्छे से सेट कर लेंगे। ये अच्छे से सेट हो चुका है। अब इसकी Balushahi बनाएंगे। तो इसके लिए मैं इसके छोटे-छोटे गोले लेकर इसे हल्के हाथों से रोल करूंगी, ठीक ऐसे ही। तो ये देखिए रोल हो चुका है। अब इसे थोड़ा सा दबाकर इसके बीच में आर पार छेद कर देंगे। छेद आर पार जरूर करें, ऐसा नहीं आप थोड़ा सा दबा दें और बस वो Balushahi अच्छे से नहीं बनेगी। इसके आर पार छेद करना बहुत ज़रूरी है। सभी Balushahi को ऐसे ही बना लेंगे। पहले एक छोटा सा गोला लेकर उसे हल्के हाथों से रोल करना है, फिर उसे दबाकर छेद कर देंगे। तो यहाँ पर मैंने एक कप मैदे से नौ Balushahi बनाई है। अब इसे फ्राई करने चलते हैं। Balushahi को तलने के लिए मैंने तेल पहले ही गरम करने के लिए रख दिया था। यहाँ पर ऑयल कितना गरम है ये चेक करने के लिए मैदे का एक टुकड़ा डाल देंगे। थोड़ी देर बाद ये ऊपर तैरने लगा है। बस इतना ही गरम तेल चाहिए Balushahi फ्राई करने के लिए। अब हम इस टुकड़े को निकाल लेंगे। इसके बाद इसमें एक एक करके Balushahi को डाल देंगे। Balushahi फ्राई करते समय गैस को लो फ्लेम पर ही रखेंगे। अभी आप देखना ये ऊपर तैरने लगेगी और साइज़ में भी बड़ी हो जाएगी। ये देखिए पहले और अभी की साइज़ कितना अंतर आया है, हो गई है ना बड़ी। अभी इसे पलटना नहीं है, दो मिनट बाद इसे आराम से पलटेंगे। ध्यान रहे इसे एक एक करके किनारों पर लाकर ही पलटेंगे, ठीक ऐसे ही। ऐसा करने से Balushahi टूटेगी नहीं। बस ऐसे ही इसे थोड़ी थोड़ी देर में पलट पलट कर गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करेंगे। Balushahi को फ्राई करते टाइम थोड़ा सा धैर्य रखें। इसे फ्राई होने में लगभग सोलह से अठारह मिनट का समय लगता है। तो ये देखिए Balushahi का कलर गोल्डन ब्राउन आ गया है, ये अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब इसे छन्नी में निकाल लेंगे। गर्मा गर्म Balushahi को हल्की गर्म चाशनी में ही डाला जाता है, तभी चाशनी Balushahi के अंदर तक जाएगी। अगर आपकी चाशनी ठंडी हो गई है तो उसे थोड़ा सा गर्म कर ले, फिर ही Balushahi उसमें डालें। इसे हम दो से तीन मिनट के लिए एक साइड रखेंगे। मैं इसके ऊपर भी चाशनी डाल दूंगी। तीन मिनट बाद इसे पलटकर दूसरी साइड भी दो से तीन मिनट के लिए चाशनी में रखेंगे। यह प्रोसेस हम तीन बार करेंगे। आठ से दस मिनट हो गए हैं। अब इसे निकाल कर सर्व करेंगे। तो ये देखिए मज़ेदार मार्केट जैसी Balushahi घर पर बनकर तैयार है। इस दिवाली आप भी इसे घर पर बनाकर एंजॉय करें।
लास्ट में इसके ऊपर पिस्ता डालकर गार्निश कर देंगे, जिससे ये दिखने में बिल्कुल मार्केट की तरह दिखेगी। मैं आपको एक Balushahi तोड़कर भी बताती हूँ। तो ये देखिए, ऊपर से कितनी खस्ता बनी है और अंदर से कितनी रस भरी है। आपने मेरी सारी बात को स्टेप बाय स्टेप फॉलो करा तो आप भी इसे पहली ही बार में आसानी से बना लेंगे।